हेलो दोस्तों, स्वागत करते हैं आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल jacpur पे। आज के इस वीडियो में हम लोग Class 10th का विज्ञान का, ध्यान दीजिएगा, विज्ञान का previous year model question paper लेकर आए हैं, जिसमें आपसे 40 एमसीक्यू पूछा जाएगा और सभी सवाल जो है बोर्ड द्वारा सिलेक्टेड है और अच्छे लेवल के और पूछे जाने योग्य है एग्जाम में। तो आज का ये वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट होगा साइंस का, जिसमें आप लोगों से 40 क्वेश्चन पूछा जा रहा है। तो सभी सवालों को एक अच्छे नज़र से देखना है आप लोगों को और बिल्कुल सभी सवालों का आंसर करने का कोशिश करना है। और जितना आप लोगों का 40 में सही होता है उसको कमेंट कर कर हमें ज़रूर बताना है कि 40 में आपका कितना नंबर आता है। तो वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट होगा, शुरू से लेकर अंत तक बने रहना है, एक भी सवाल को स्किप नहीं करना है। हो सकता है कि इधर आप एक सवाल छोड़ो और वो सवाल एग्जाम में पूछा जाए, तो आप लोग कोई भी सवाल को छोड़िएगा मत, हर एक सवाल को देख कर जाइएगा। इससे पहले हमने 5 सेट सोशल साइंस का अपलोड कर दिया, यदि आप लोगों ने नहीं देखा है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल देंगे, वहां जाकर जरूर देख लीजिएगा। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला सवाल देखिए स्क्रीन पर आपका आ चुका है। सबसे पहले सवाल में आपसे पूछा जा रहा है कि दाढ़ी बनाने वाले, दाढ़ी बनाने में किस प्रकार के दर्पण का प्रयोग करते हैं। ऑप्शंस आपके पास है, तो इसका जो राइट आंसर होगा वो हो जाएगा अवतल दर्पण का, option number C. Option number C हमारा राइट आंसर है कि दाढ़ी बनाने में किस दर्पण का उपयोग किया जाता है, तो अवतल दर्पण का। ट्रिक से याद कर लीजिएगा, क्योंकि दाढ़ी बनाना क्या है, हाँ दाढ़ी जो हम लोग बनाते हैं तो क्या करते हैं, वहाँ देखते हो लाइन लगा होता है, तो सब लोग क्या करता है, अब तब अब तब करने लगता है कि अब मेरी बारी आएगी, कोई बोलता है मेरी बारी आएगी। तो दाढ़ी बनाने वाले जब जाते हैं ना सैलून में, तो वहाँ पे वो लोग ज़्यादा हड़बड़ में रहते हैं, ठीक है, अब तब में रहते हैं, तो अब तब से क्या हो जाएगा, अवतल हो जाएगा, याद रखिएगा इसको। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, गोलीय दर्पण में फोकस दूरी एवं वक्रता त्रिज्या के बीच क्या संबंध है। तो गोलीय दर्पण में जो फोकस दूरी होता है ना, एफ बराबर वो क्या होता है भाई, आर बाई टू होता है। ठीक है, बात समझ में आया, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, इसको रट लेना है आप लोगों को। क्वेश्चन नंबर आते हैं 3 पे, कह रहा है कि प्रकाश के अपवर्तन की क्रिया में कौन सी भौतिक राशि अपरिवर्तित रहती है। तो प्रकाश के अपवर्तन की जो क्रिया होती है ना, उसमें कौन सी भौतिक राशि अपरिवर्तित रहेगी, ये आपको बतानी है। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, आवृत्ति। आवृत्ति जो होता है वो क्या होता है, अप-, आवर्ती जो है अपरिवर्तित रहता है। ठीक है, अब यहाँ पर एक ट्रिक अप्लाई हो रहा है, उसको देख लो। प्रकाश के परावर्तन की क्रिया में कौन सी भौतिक राशि जो है अपरिवर्तित रहेगी, अपरिवर्तित आवृत्ति, दोनों अ अ से है। ठीक है, बाकी सब में देख लो अ नहीं लगेगा। क्वेश्चन नंबर आते हैं 4 पे। क्वेश्चन नंबर 4 में कह रहा है कि अवतल दर्पण से परावर्तन के बाद किरण किस बिंदु से होकर गुजरेगा। तो अवतल दर्पण से परावर्तन के बाद किरण जो है वो एफ से होकर गुजरेगा। ठीक है, अब यहाँ पर एक ट्रिक लगा लो कि अवतल दर्पण है, ठीक है, मान के चलो कोई के बाद किरण किस बिंदु से होकर गुजरेगा, कोई तुमसे कहेगा कि हम वहाँ से गुजर जाएंगे, तो तुम क्या बोलोगे, तुम गुजरोगे तो मेरा नज़र तुम्हारे ऊपर ही रहेगा। इसका मतलब क्या हुआ, फोकस। इसका मतलब क्या हुआ, फोकस, मेरा फोकस तुम्हारे ऊपर ही रहेगा, ठीक है, यानी कि एफ बी। क्वेश्चन नंबर आते हैं हम लोग फाइव पे। इसमें कह रहा है कि किसी दर्पण से वस्तु को कहीं भी रखने से वस्तु के बराबर आकार का सीधा प्रतिबिंब बनता है तो दर्पण क्या होगा। देखो सीधा प्रतिबिंब बोला है, सिर्फ ओनली सीधा, ठीक है, छोटा बड़ा ये सब जिक्र नहीं किया है, सीधा प्रतिबिंब बोला है तो यहाँ पे हो जाएगा सीधा का सीधा समतल, ठीक है। तो बोलता ना कोई बोलता है सीधा लेट जाओ, है ना, आप जाओगे डॉक्टर के यहाँ ना तो दो तीन डॉक्टर दो तीन तरह का भाषा बोलेंगे। जब उसको चेकअप करना होगा कोई बोलेगा सीधा लेट जाओ, कोई बोलेगा समतल लेट जाओ, तो एक का एक ही, ठीक है, बात समझ में आया, समतल। क्वेश्चन नंबर आते हैं सिक्स पे, कह रहा है प्रकाश के अपवर्तन के कितने नियम है भाई। प्रकाश के अपवर्तन का जो नियम है ना वो दो नियम है, ठीक है, इसमें तो कोनो ट्रिक की आवश्यकता है नहीं, तो यहाँ पे आप लोग समझ लेना। उसके बाद है हमारा किसी गोलीय दर्पण की जो वक्रता त्रिज्या है वो 50 सेंटीमीटर है, उसकी फोकस दूरी क्या होगी। देखो आर जो है ना बाबू, आर दिया है 50 सेंटीमीटर, त्रिज्या का माने ही होता है आर, ठीक है, तो हमें क्या निकालना है, एफ, एफ बराबर होता है बाबू आर बाई टू, आर कितना है पचास, पचास बटा दो मतलब दो से काट दो इसको, पच्चीस सेंटीमीटर हमारा आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर सी में आपको आंसर दिख रहा है। देखिए यदि आप हमारे चैनल पे पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लीजिएगा ताकि आने वाली हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पे जाए। इससे पहले jac board ने आपसे थर्टी एम सी क्यू का जो है मॉडल पेपर दिया था ओरिजिनल वाला, और ये जो हम करवा रहे हैं ये प्रीवियस ईयर वाला है, दोनों इंपॉर्टेंट है। अगर आपने इसको प्रैक्टिस सेट लगाना है तो आप हमारे वेबसाइट पे जाइएगा, वहाँ पर आपको बिल्कुल कंप्यूटर वाला फीलिंग में आप वहाँ पे टेस्ट लगा पाओगे। वेबसाइट में जाने के लिए सिर्फ गूगल पे आपको लिखना है jacpur, जैसे ही आप लिखोगे आपको मेरा वेबसाइट मिलेगा, वहाँ जाओगे, वहाँ पे आपको आगे का प्रोसेस अपनाओगे, वहाँ पे जाकर के आप टेस्ट लगा सकते हो और देख सकते हो कि आपका तीस में कितना सही हो रहा है। क्वेश्चन नंबर आते हैं बाबू आठ पे। क्वेश्चन नंबर आठ में कह रहा है कि एक मीटर फोकस दूरी वाले उत्तल लेंस की क्षमता क्या होती है। इसका कहने का मतलब है कि एक मीटर फोकस दूरी वाले जो उत्तल लेंस की क्षमता होगी ना बाबू, मीटर में दे दिया इसलिए डायोप्टर ही डायरेक्ट होगा, ठीक है। एक मीटर फोकस दूरी वाले उत्तल लेंस की जो क्षमता होगी वो एक डायोप्टर होगा। अब बात आ रही थी कि माइनस लेंगे कि प्लस लेंगे, तो भैया उत्तल है तो उत्तल को प्लस में ही लिया जाता है, ठीक है। बात समझ में आई। किसी उत्तल लेंस की फोकस दूरी हमेशा क्या होती है, तो उत्तल लेंस का जो फोकस दूरी होगा हमेशा पॉजिटिव होगा। बात समझ में आया, बात समझ में आया कि नहीं। तो इंसान देखो उत्तल से आप हमेशा उत्तल, उत्तर से उत्तर याद रखो, ठीक है। अब कोई भी जो उत्तर होता है ना बाबू, उत्तर हमेशा पॉजिटिविटी को दर्शाता है, कभी भी कोई नेगेटिव उत्तर देने के नहीं चाहेगा, ठीक है। बात समझ में आई ना। आप भी एग्जाम में जाओगे तो पॉजिटिव उत्तर देना चाहोगे, नेगेटिव नहीं दोगे। कई कई एग्जाम में देखोगे नेगेटिव उत्तर दोगे तो ना नंबर ही कट जाएगा आपका, ठीक है।
बात समझ में आया कि नहीं? क्वेश्चन नंबर आते हैं दस पे। क्वेश्चन नंबर दस में कह रहा है कि प्रकाश का वेग न्यूनतम होता है। प्रकाश का वेग न्यूनतम कहाँ पे होगा वो आपको बतानी है। तो भैया जल में जो है उसका न्यूनतम होगा दिए गए ऑप्शंस के अनुसार। क्वेश्चन नंबर आते हैं अलेवन पे, कह रहा है फोर डी क्षमता वाले अवतल लेंस की फोकस दूरी क्या होगी। यानी क्या बोला है, फोर डी क्षमता है, लेंस की क्षमता कितना है, फोर डी, ठीक है। तो भैया पी बराबर हमें क्या निकाला, फोकस दूरी निकाला, एफ बराबर होगा वन बाई पी कर लेते हैं। तो one by four, one by four को जब आप डिवाइड दोगे तो कितना आ जाएगा बाबू, पता है ज़ीरो पॉइंट टू फाइव। ये क्या आएगा, ये जब है ना क्षमता, ये मीटर में आता है बाबू, ठीक है, लेकिन हमारा सारा आंसर कितना है, सेंटीमीटर में है। तो जीरो पॉइंट टू को जब आप सेंटीमीटर में बदलोगे एक सौ से गुना करके, तो ये कितना आ जाएगा, पच्चीस सेंटीमीटर। कितना आ जाएगा बाबू, पच्चीस सेंटीमीटर आपका आंसर हो जाएगा। याद रखिएगा पच्चीस सेंटीमीटर ना। हम्म, तो ये किसमें है बाबू, ऑप्शन नंबर बी में है हमारा। किसमें है, ऑप्शन नंबर बी में है, पच्चीस सेंटीमीटर। आंसर कर लीजिएगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर बारह पे आइए, कह रहा है कि किसी उत्तल लेंस की फोकसांतर पचास सेंटीमीटर है तो उसकी क्षमता क्या होगी। अब उत्तल लेंस है बाबू, ठीक है, क्या है, उत्तल लेंस है, उसका फोकसांतर पचास सेंटीमीटर है, यानी एफ दे दिया पचास सेंटीमीटर, तो उसकी क्षमता क्या होगी। तो पी बराबर हमें निकालना है ना, पी बराबर क्या हो जाएगा, ठीक है, तो वन बाय एफ है ना, पी बराबर क्या हो जाएगा, वन बाय एफ। लेकिन हमें पी जो निकलता है ना बाबू, मीटर में रहना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे देखो फोकसांतर कितना है, पचास सेंटीमीटर है, इसको मीटर में चेंज कर लेना पहले, ठीक है, क्योंकि एफ बराबर पहले पहला यही लाइन लिखाएगा, एफ बराबर पचास सेंटीमीटर, ठीक है, या फिर बराबर दे करके लिख देना पचास बटा हंड्रेड, ठीक है, बराबर जीरो पॉइंट फाइव मीटर। ये हो गया क्या, एफ। अब हमें पी निकालना है, तो पी बराबर क्या होता है, पी बराबर वन बाई एफ होता है, ठीक है। तो वन ऊपर लिखो, एफ कितना हो गया जीरो पॉइंट फाइव। अब क्या करेंगे, ध्यान देना है यहाँ पे, पॉइंट वन को उड़ा देंगे, जैसे उड़ाएंगे ऊपर में दस जाएगा, पाँच से ही कट जाएगा दो बार में, कितना आ गया दो, तो दो डायोप्टर आंसर हो जाएगा। कहाँ पे, ऑप्शन नंबर सी में है, है ना, ऑप्शन नंबर सी में है दो डायोप्टर। अब बात आएगा कि माइनस वाला लेंगे कि प्लस वाला, सॉरी सी में माइनस है ना, तो डी वाला लेंगे। कौन सी में लेंगे, डी वाला लेंगे। क्यों लेंगे, क्यों, क्योंकि बात समझ रहे हो ना, क्योंकि क्या होगा, क्योंकि ये उत्तल है, क्या है, उत्तल है, और उत्तल हमेशा क्या होता है, पॉजिटिव होता है, इसीलिए क्या हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, उत्तल हो जाएगा, ठीक है।
क्वेश्चन नंबर आते हैं हम लोग थर्टीन पे। क्वेश्चन नंबर थर्टीन में कहा जा रहा है कि प्रकाश का वेग सर्वाधिक किसमें होगा, कांच में, पानी में, हवा में या फिर निर्वात में। तो भैया प्रकाश की जो चाल सर्वाधिक होती है वो निर्वात में अधिक होती है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर आते हैं फोर्टीन पे, कह रहा है दिए गए प्रक्रम में कौन ऊष्माक्षेपी है। तो भैया ऊष्माक्षेपी को पहचानने हैं कौन यहाँ से होगा, तो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए शोषण। जो शोषण होता है ना, ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया होती है। क्वेश्चन नंबर आते हैं फिफ्टीन में कहा जा रहा है कि चिप्स के पैकेट में विकृत गंधिता से बचने के लिए कौन सी गैस डाली जाती है। आप लोग जो खाते हो, कुरकुरे खाते हो और चिप्स खाते हो और न जाने टेढ़े मेढ़े खाते हो, क्या क्या खाते हो, कमेंट करके ज़रूर बताना, ठीक है, कि आपको क्या पसंद है। तो उसमें जो खाते हो आप ना, तो देखोगे वो फूला हुआ रहेगा, उसका पैकेटवा ना फूला हुआ रहेगा, ठीक है। काहे फूला हुआ रहता है? क्योंकि उसमें कोई गैस डाला जाता है ताकि उसमें जो चिप्स है, जो आलू है, जो कुरकुरे है, जो टेढ़े मेढ़े है, जो है ना, वो जो है संपर्क में ना आ सके किसके, ऑक्सीजन के। बात समझ में आया? तो यहाँ पर जो है विकृत गंधिता से बचाने के लिए उसमें क्या भरते हैं, तो नाइट्रोजन गैस को भरते हैं, ऑप्शन नंबर बी होता है, ठीक है बाबू। क्या हो जाएगा, option number B. Question number आते हैं हम लोग सिक्सटीन पे। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन में कह रहा है कि जंग लगना किस प्रकार की अभिक्रिया है। तो जंग लगना संयोजन होगा, वियोजन होगा, विस्थापन होगा और द्विविस्थापन होगा। तो देखिए जब आप कोई छड़ है, ठीक है, इसमें जब जंग लगेगा ना बाबू, तो क्या हो जाएगा ना, इसके ऊपर कुछ कुछ ऐसे जम जाएगा, ठीक है, हाँ, ब्राउन कलर का जम जाएगा। तो वो क्या होता है, उसमें कुछ संयोजन हो जाता है। क्या हो जाता है, संयोजन हो जाता है। ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा हमारा राइट आंसर। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन पे आइए। क्वेश्चन नंबर सत्रह में कह रहा है दिए गए अभिक्रिया में किस पदार्थ का उपचयन हो रहा है। क्या पूछा है आपसे, उपचयन किसका हो रहा है ये आपको बताना है। देखिए Z N O plus C plus Z N plus C O, ठीक है, तो यहाँ पर जिसमें ऑक्सीजन जुट रहा है उसी का उपचयन हो रहा है, तो किसमें जुट रहा है, कार्बन में, तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा आंसर, ठीक है। क्वेश्चन नंबर आते हैं अट्ठारह पे, कह रहा है कि दिए गए कौन सा रासायनिक समीकरण जो है वो संतुलित है। आपको पहचानना है इसमें से कौन जो होगा ना वो संतुलित होगा, यानी कि बैलेंस किया हुआ है। अगर आप ध्यान से देखो, देखो इसका राइट आंसर तो हम पहले बता देते हैं आपको ऑप्शन ए होगा, लेकिन क्यों होगा ए, बाकी क्यों नहीं होगा उसके बारे में चर्चा करेंगे। यहाँ पे देखो ये क्यों नहीं होगा, बी क्यों नहीं होगा, एक ही को समझाएंगे, ज़्यादा नहीं। देखो बी क्यों नहीं होगा, क्योंकि यहाँ पे दो हाइड्रोजन है, यहाँ पे देखो दो दूनी चार हाइड्रोजन है, यहाँ पे दो गो ऑक्सीजन है, यहाँ पे एक, यहाँ पर दो गो ऑक्सीजन, ऑक्सीजन सेम हो गया, लेकिन बात देखो यहाँ पे हाइड्रोजन का बात कर रहे हैं तो हाइड्रोजन सेम नहीं हो रहा है, ठीक है, बात समझ में आई कि नहीं। तो ये बैलेंस नहीं है। उसी प्रकार से आप सबको देखोगे तो वो बैलेंस नहीं होगा। यहाँ पे चार गो एल्युमिनियम, यहाँ पे दो गो एल्युमिनियम दिख रहा है, तो ये भी बैलेंस नहीं है, ठीक है। यहाँ पे दो ठो कॉपर दिख रहा है, वहाँ पे एक ही गो कॉपर दिख रहा है, यहाँ पे दो गो ऑक्सीजन दिख रहा है, यहाँ पे एक ही गो ऑक्सीजन दिख रहा है, तो ये भी बैलेंस नहीं है। बैलेंस हर हाल में कौन है, ऑप्शन नंबर ए है। क्यों है, तो यहाँ पे आप जो भी देखोगे सब बैलेंस है। देखो हाइड्रोजन दो गो है, हाइड्रोजन दो गो है, ऑक्सीजन तीन ठो यहाँ पर है, एक ठो यहाँ पे, चार गो ऑक्सीजन दिख रहा है, दो ठो यहाँ पर है, दो ठो यहाँ पर है, चार गो ऑक्सीजन यहाँ दिख गया। हाँ, आप देखो कार्बन कैल्शियम एगो यहाँ है, एगो यहाँ है कैल्शियम, ठीक है, दिख गया ना। हाँ, तो इसी प्रकार से हम लोग जो है यहाँ पे देखते हैं। तो सारा यहाँ पर आप लोग देखोगे तो सारा का सारा क्या हो जाता है, बैलेंस हो जाता है, ठीक है। चलो आते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर 19 में। क्वेश्चन नंबर 19 में आओ, कह रहा है कि दिए गए चित्र में कौन सी अभिक्रिया हो रही है। यानी इस चित्र को अगर आप ध्यान से देखो तो और बताना है कि आपको इसमें कौन सी अभिक्रिया हो रही है। तो यहाँ पर आप देखोगे ये जो अकेला पीबी है, पहले से जो दो दोस्त थे मिले हुए, ये क्या करता है, उसमें से एक को अपने साथ ले लेता है, उसको उससे विस्थापित कर देता है, उसको उससे क्या कर देता है, विस्थापित कर देता है ना। बोलता है कि दो, दो, दो लोगों के दोस्ती में कोई तीसरा आकर के फूट डाल दिया, बोलता है ना, तीसरा आकर के फूट डाल दिया, फूट नहीं डाला वो तुमको भगा ही देगा लात मार के, ठीक है। अब देखो यहाँ पे पीबी जैसे ही आया वो क्या किया, सी एल टू के साथ अपना लिया इसका साथ, और बेचारा कॉपर क्या हो गया, अलग हो गया। बात समझ में आया कि नहीं? तो उसको विस्थापित कर दिया, उसको हटा ही दिया, ठीक है, विस्थापन अभिक्रिया, ठीक है। क्वेश्चन नंबर आते हैं 20 पे। क्वेश्चन नंबर 20 में कह रहा है दिए गए पदार्थ में कौन गंधकीय सूचक की तरह व्यवहार करता है। हल्दी करेगा, लिटमस करेगा, चाइना रोज करेगा, प्याज करेगा। तो गंध, जिसमें गंध होगा तो गंधीय सूचक है, प्याज हो जाएगा, बाकी सब क्या है, प्राकृतिक सूचक है। क्वेश्चन नंबर आते हैं 21 में कह रहा है कि हड्डियों को जोड़ने के लिए डॉक्टर किस लवण का प्रयोग करते हैं। आप लोगों को पता है हाथ पैर टूट जाएगा आपका, मतलब टूटेगा नहीं, ऐसे बत बोल रहे हैं आपको, अगर टूट जाएगा तो आपको ये वाला प्रयोग किया जाएगा, ठीक है, C S O four half H two O है ना, प्लास्टर ऑफ पेरिस। विरंजक चूर्ण का जो सूत्र होता है वो आपको बताना है कि विरंजक चूर्ण का सूत्र कौन होता है, तो C A O C L two. याद रखिएगा ये बहुत फेमस है, ये क्वेश्चन ना पूछता ही पूछता है। उसके बाद आइए ये वाला कह रहा है कि कौन सी अभिक्रिया हो रही है, इसको ध्यान से देखना है और समझना है और बताना है कि कौन सी अभिक्रिया है, ये संयोजन है, वियोजन है, द्विविस्थापन है या फिर विस्थापन है। तो देखिए इसका जो राइट आंसर होगा वो वियोजन हो जाएगा, क्योंकि इसमें इलेक्ट्रिसिटी पास कर रहा है बैटरी से, यहाँ पे आप देख पा रहे हो, तो उसको उसमें फिर वियोजन ही अभिक्रिया होना है। क्वेश्चन नंबर आते हैं हम लोग 24 में कह रहा है कि टमाटर में कौन सा अम्ल पाया जाता है, वही टमाटर जो आप लोग खाते हो, ठीक है, तो आपको बताना है कि इसमें कौन सा अम्ल पाया जाता है, ऑक्सैलिक अम्ल पाया जाता है, याद रखिएगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर आते हैं 15 पे, 25 पे कह रहा है कि तनुकरण प्रक्रिया में क्या होता है। जब कोई आप तनुकरण करोगे तो वहाँ पर होगा क्या, H plus होगा और ओ एच ऋणायन सांद्रता में कमी होगी, ठीक है। चलो क्वेश्चन नंबर आते हैं हम लोग 26 में कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सा प्रकाशीय वियोजन का उदाहरण है। प्रकाशीय वियोजन का उदाहरण आपको बताना है, तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा ए जी बी आर और ए जी प्लस बी आर, ठीक है।
यही होगा। क्वेश्चन नंबर आते हैं हम लोग ट्वेंटी सेवन में, कह रहा है कि अमीबा अपने किस अंग से भोजन का अंतर्ग्रहण करता है, यानी कि भोजन का ग्रहण करता है, ठीक है। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, कूटपात के द्वारा। किसके द्वारा करेगा? कूटपात के। अब देखिए अमीबा है, ठीक है, अमीबा अपने किस अंग से भोजन ग्रहण करता है, ठीक है। तो मान के चलो कि वो भोजन, भोजन को ग्रहण करेगा तो खा नहीं पाएगा, तो क्या करेगा? कूट कूट करके खाएगा, ठीक है। इस प्रकार से आप एक इमेजिन क्रिएट कर लो कि अमीबा ना वो खा नहीं सकता है, इसलिए वो ना कोई भी चीज़ खाने के लिए ना उसको कूट देता है अच्छे से, ठीक है, उसके बाद खाता है, तो क्या हो जाएगा? कूटपाद, ठीक है। पाचन क्रिया, पाचन प्रक्रिया में वसा का इमल्सीकरण कौन करेगा? तो पाचन प्रक्रिया में जो वसा का इमल्सीकरण करेगा वो पित्त करेगा, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन में आओ, कह रहा है निम्नलिखित में से किस जीव में स्वपोषी पोषण होता है? तो कौन से जीव में स्वपोषी पोषण होगा? तो भैया आम में होगा, ठीक है ना, क्योंकि वो पेड़ या पेड़ क्या करता है? स्वपोषी पोषण करेगा। मानव हृदय में कितने कोष्टक होते हैं? तो मानव हृदय में चार कोष्टक होते हैं, याद रखना है आप सभी को। श्वसन वर्णक किसे कहा जाता है? तो श्वसन वर्णक जो कहते हैं वो क्लोरोफिल को कहते हैं, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। उत्सर्जन तंत्र की क्रियात्मक इकाई क्या है? तो उत्सर्जन तंत्र की जो क्रियात्मक इकाई है उसको हम लोग विक्राणु कहते हैं। क्वेश्चन नंबर आते हैं बाबू थर्टी थ्री में, कह रहा है वृक्क की क्रियाशीलता कम होने पर रक्त को शरीर से बाहर निकाल कर छानने की प्रक्रिया क्या कहलाती है? तो ये जो कहलाता है वो हो जाएगा अपोहन, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर आते हैं थर्टी फोर में, कह रहा है जनन की मूल घटना क्या है? तो जनन की जो मूल घटना है वो क्या है आपको बतानी है, तो डीएनए की प्रतिकृति का बनना, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव में आओ, कह रहा है दिया गया चित्र किस प्रकार के जनन को दर्शाता है? तो ये जो फिगर है इसको ध्यान से देख लीजिएगा, ये सब सवाल इंपॉर्टेंट होता है। तो ये जो बहुखंडन को दर्शाता है, किसको दर्शाएगा? बहुखंडन को। क्वेश्चन नंबर आते हैं थर्टी सिक्स में, कह रहा है कि नर युग्मक और मादा युग्मक के संलयन को क्या कहते हैं? तो दोनों के जो संलयन है उसको निषेचन कहें, क्या कहेंगे? निषेचन करेंगे। क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन में कह रहा है कि लड़कों में यौनावस्था के लक्षणों का नियंत्रण कौन सा हार्मोन करता है? तो भैया लड़के हैं ना, लड़के टेस्ट देने में आगे रहते हैं, हर टेस्ट को पास कर जाएंगे, तो टेस्टोस्टेरोन, ठीक है, याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर आते हैं थर्टी एट में, कह रहा है कि सौर स्थिरांक का मान क्या होगा? तो जो सौर स्थिरांक होता है बाबू उसका मान बताना है, तो वन पॉइंट फोर किलो वाट प्रति मीटर, ठीक है। क्वेश्चन नंबर आते हैं बाबू थर्टी नाइन में, कह रहा है जैव गैस का मुख्य घटक क्या है? तो जैव गैस का जो मुख्य घटक होता है वो मीथेन होता है। आप सभी को कमेंट बॉक्स में मीथेन का फॉर्मूला टाइप कर देना है जल्दी से फटाफट, ठीक है। क्वेश्चन नंबर आते हैं फोर्टी पे, कह रहा है महासागरीय तापीय ऊर्जा प्राप्त करने के लिए महासागर के पृष्ठ जल का ताप और दो मीटर की गहराई जल के ताप में कितना अंतर होना चाहिए? तो ये जो अंतर होना चाहिए वो बीस डिग्री सेल्सियस का अंतर होना चाहिए, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। उम्मीद करते हैं आप लोगों को आज का ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पे पहली बार आए तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लीजिएगा ताकि आने वाली हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पे जाए। मिलते हैं अगले वीडियो में, थैंक यू.